स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। आज हम करेंगे कक्षा सात का गणित का क्यूज अभ्यास, जो कि Week सत्रह और तीस अक्टूबर 2021 का है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। इनमें से कौन सी विधि कौन सॉरी इनमें से कौन सी स्थिति रेखिक समीकरण को दर्शाती है? तीन ए प्लस सत्ताईस बराबर इक्कीस। नौ के तीन क्रमागत गुणज का योग इक्यासी होता है। अगला है सत्य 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 बताना है। स्थिति का जो समीकरण है, पाँच वाई बट्टे चार माइनस सॉरी पाँच वाई बट्टे चार है माइनस के एक बट्टे दो बराबर क्या दे रखा है, नौ बट्टे सोलह को दर्शाती है। एक परिमेय संख्या इस सतह की से है जो कि इसे चार बट्टे पाँच से विभाजित करते हैं तो भागफल से एक बट्टे दो को घटाते हैं तो परिणाम कितना आता है, नौ बट्टे सोलह, बिल्कुल सही है। इसी को निरूपित करके लिखा है। अगला देखिए, समीकरण पर विचार कीजिए, बारह एक्स प्लस दस बराबर बयासी, इनमें से कौन सी स्थिति दिए गए रैखिक समीकरण को दर्शाती है? प्रश्न नंबर चार हो जाएगा। तीन क्रमागत पूर्णांक इस तरह से कि जब वे आरोही क्रम के लिए जाते हैं तो क्रमशः पाँच चार तीन से गुना कर दिए जाते हैं, जिनका योग बयासी होता है। अगला है, समीकरण पर विचार कीजिए, दो के माइनस इक्कीस बराबर सत्तावन, सत्य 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 बताना है तो इसको दर्शाने वाला क्या हो जाएगा, दो संख्याओं का योग सत्तावन है, एक संख्या दूसरी संख्या से इक्कीस अधिक है, बिल्कुल सत्य है। अगला देखिए, एक शिक्षक ने फहद को एक स्थिति बनाने के लिए कहा जो कि रैखिक समीकरण चार एक्स प्लस छः बराबर एक सौ छः को दर्शाती है। फहद क्या जवाब देगा, चार क्रमागत संख्याओं का योग एक सौ छः है तो वह चार संख्याएं क्या होंगी, बिल्कुल गलत है ये, लेकिन इन्होंने इसमें सही कर रखा है तो आप उनको सही करना है ताकि हमें हमारा सही हो जाए बच्चों। चार क्रमागत संख्याओं का योग एक सौ छः है तो वह चार संख्याएं क्या होंगी, क्या फहद सही है? जी हाँ, आपको हाँ लिखना है बच्चों। अगला देखिए, निम्नलिखित में से कौन सी स्थिति रैखिक समीकरण चार एक्स प्लस बीस बराबर तीन एक्स प्लस साठ को दर्शाती है? इसका उत्तर हो जाएगा तीसरा। अगला देखिए, सार्थक एक प्रश्न को हल करता है जैसा कि दृश्य में दिखाया गया है। दो संख्याएं जो कि नौ अनुपात पाँच के अनुपात में है, यदि संख्याओं का अंतर चौंसठ है तो दोनों संख्याएं ज्ञात कीजिए, उसका पहला चरण क्या होगा। मान लीजिए कि पहली संख्या नौ एक्स है और दूसरी संख्या पाँच एक्स है, तो निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प अगला चरण होगा? हो जाएगा नौ एक्स माइनस पाँच एक्स बराबर चौंसठ। अगला देखिए, समस्या पर विचार करना है। यदि नौ को एक संख्या से जोड़ा जाता है तो हमें संख्या के तिगुने से पाँच क्रम प्राप्त होते हैं। मान लीजिए कि संख्या y है, इनमें से कौन संख्या ज्ञात करने के लिए अगला चरण दर्शाएगा? Y plus नौ बराबर तीन वाई माइनस पाँच। तो बच्चों ये था हमारा आज का क्यूज़ अभ्यास कक्षा सात का गणित का। तो जुड़ रहे चैनल से, धन्यवाद।